Assalamualaikum साथियो जब हमारी लाइफ को देखा या हम जो जवाब देते हैं जो तस्वीर अपने Facebook पेज़ पर डालते हैं उसमें साथी कहते हैं हम अपनी Biography लिखें अपनी जिन्दगी पर लिखें अपनी जिन्दगी के बारा लिखें हमें शायद तहरीर में तो इस वक्त ही हम ये जो एवान का रौकर है उसको हिला रहे हैं और साथ-साथ एक और काम भी कर रहे हैं और हमारे जहन में ये तस्वीर को देखते हुए जब हमने इसके कमेंट्स पढ़े हैं तो यादों के दरीचे जो है वो खुलते चले गए हैं हमारा बहुत दिल करता है बारहा दिल करता है कि हम अपनी वो यादें जो हमने एफरिका में गुजारी हैं कैसे हमारी शादी हुई कैसे हम गए हमारे खुआप क्या थे हमने सोचा क्या था और जिंदगी कैसी थी और साथ ये कि आज की दुनिया की जो बच्चियां हैं वो क्या सोचती हैं क्या तुरी वो एनरजी वो स्ट्रेंथ नहीं नजर आती जो के हमारी कौम की एक बच्ची में होनी चाहिए हमारा अपना जो ब्रॉट अप था वो एक हैपी हैपी फैमिली में नहीं हुआ हमारी दो अमिया थी हमारे वालिद एक तरह से बटे हुए थे हमने उनको जिंदगी में ब बहुत बड़े दारे के पाकिस्तान के founder हैं तो आते ही रात को 10-10 जाड़े दस पज़ए हो थे आर उस जमाने में कहां 2 दिन की हफते में चुटी हुआँ कर थी हमें फ्ईरप नहीं पता कैंः पाकिस्तान की चुटी होती है के नहीं लेकिन हमने उनको बहुत कम देखा, हमारे लिए अपने अबा का जिकर करना बहुत मुश्किल है, यानि के हम एक भारी दिल से जब भी बात करें उनका जिकर करते हैं, चुँके हमारी जिन्दगी में खलेशे कमी बहुत पड़ी रह गई, उनके ना होने से या बहुत कम होने स हम ब्याह के बाहर चले गए और जब वापस गए तो बहुत थोड़ी थोड़े वक्त के लिए हम वापस गए और कहते हैं ना जहां पिया वहां में बस जिन्दगी कुश्यों ही हो गई, हमारे हस्बंड जो थे वो जॉब पर थे और ऐसी जगों पर थे जहां से हमारे लिए आना इस तरह आजादी से पॉसिबल था भी नहीं और उस जमाने में बच्चियां भी आही भी यूही जाती थी के बस गए तो गए आप वही बसें और शोहर जो हैं जब पीवियां उनको छोड़ कर चली जाएं तो वो रूल जाया करते हैं तो हम शायद इतने मजबूत दि कैसे गुजारी बलके इसलिए है कि आज की बच्चियों को सीखना चाहिए इससे वो किसी का नुकसान नहीं करती हैं वो अपना कर रही होती हैं वो अपने आपको डिप्रेशन में डालती हैं अपने आप परिशानी में रहती हैं अपनी फिक्रें उनको जो हैं वो ऐसी लाह जिन्दगी के जो कंट्रिब्यूट करते हैं उसकी इस सिचुएशन में नमबर वान एक तो वहां का वैदर इस तरह का डिप्रेसिंग होता है बाहिर के मुमालिक का खासकर अमेरिका और इंग्लेंड जाने वाली जो बच्चियां हैं या यूरूपियन कंट्री में जाने वाल बलके पीछे की याद में घुलती रहती हैं हम उदास हो गए हम लोनली हो गए हम तनहा हो गए हम अगर सिर्फ और सिर्फ इस तस्वीर पर बोलें तो हम 24 घंटे बोल सकते हैं आप देख सकते हैं कि हम एफ्रिका में बैठे हैं जहां लाइट का एक तरह से कोई ऐसा नहीं था अंधेरे में बैठे हैं फ्लैश है कैमरे का जो चलाया है और जिसने ही तस्वीर ली है उस जमाने में मोबाइल्स वगारा का कोई जिलसले नहीं थे नहीं वह बिजली थी नहीं वह पानी था नहीं गैस थी हम लकड़ियां काटते थे और आंग जलाते थे और जाह है कि लकड़ियों का चूला घर के अंतर तो हो नहीं सकता तो यू ही सड़क पर या मैदान में जहां सारी दुनिया चलती प्रती है हम अपना केचन जो है वह बना कर बैठे हुआ करते थे तीन पत्थर रखते थे आपने कुछ तसावीर में देखे भी होंगे कि तीन बड़ उस जमाने में ये बिजली वगरा बिचाने के सिल्सले जो थे मिचले थे वहां पर उसके बाद फिर वो दुबारा से कौमे जो थी वो तबाही की तरफ चल निकली तो वो जो तारे थी पोल्स के ऊपर लगाई गई वो लोग चुरा लाते थे रात के अंधेरे में उनको जो के अमुमन ही आप हमारी तसावीर में देखते हैं ये जो आज का फैंसी फैंसी लाइफ है ये हमारी वहां नहीं थी हम एक बहुत वेल आफ घराने से तालुक रखते थे हमारी शादी हुई तो हम वही कॉंसेप्ट लेके लगन अमेरिका का अपने दिल में गए थे और तो जमाना वह था भी नहीं के आप इतना तसावीर में देख सकें या दुनिया इतनी छोटी हो के आपको पता हो के अफरीका में क्या होता है तो आप यही समझा करते थे के जहाज में बैठेंगे तो लंदन अमरीका की तरह एक सिवलाइस्ट दुनिया में आप पहुंच ज हुआ है हमने जेवर भी पहन रखा है और येरिंग भी हैं चेंज भी हैं हालां के हम बिलकुल एक ऐसे इलाके में बसते हैं जहां हमारी इन चीजों को देखने वाला कोई नहीं है बहुत ही गुर्बत की दुनिया थी वहाँ पर हम इस वक्तिस तस्वीर में बैठे हुए अ तो अबर फ्रोमान बांट दिया था हम जब आये तो हमारे साथ दो चार और पाकिस्ताइअ थे जो हम एरपोर्ट पे मिले जब उन्होंने देखा के हम एक सूटकेस के पास खाए है तो उन्होंने हमारा सूटकेस उठा के चेक इन के वक्त बैल्ट पे रखा वे करने के प्रकेस भी हम इसलिए लेकर आए कि वो हमारे जहेस की एक याद था तो हमारे बच्चों के तन पे भी जो कपड़े थे बस वो हीते फिर हम जिनके घर आए उन्होंने अपने बच्चों के बड़े कपड़े जो थे वो दिये कि हमारे बच्चे बदल कर पहन सकें चुंकि उस रोज आम तातील थी इंगलंड में और कोई भी चीज जो है वो अवेलिबल नहीं थी तो हमने यह सोचा था कि जाते ही हम किसी भी शॉप से कोई कपड़े खरीद लेंगे और बच्चों को पहना देंगे तो हम यहां से नहीं लेके जाते हैं चुंकि यहां के लोग बहुत जरूरत मन्द है इस तस्वीर में हमारी बेटी है सामने मिडल में जिसका अभी एवान है बेटा और साइड पे जो बॉय दिखाई दे रहा है वो हमारा बेटा है जो के अब डॉक्टर है इस तस्वीर में एक लड़की है, बिल्कुल उसका side face दिख रहा है, ऐसे लगता है जैसे उसने plastic का cap सा पहन रखा है, yellowish color का उसका blouse है, बिल्कुल आप right side के सामने front पर देख लें, वो बच्ची जो है, वो बच्ची हमने रखी अपने घर, वहाँ पर सिर्फ रोटी के लिए भी मलाजिम रख सकते थे, हम वैसे pocket money देते थे उनको, और ये बच्चे जो है, चार ये हमारे पास ही रहते थे, दो boys और दो girls हमेशा हमारे घर में रही, और वहाँ पर इस चीज़ को बहुत बड़ी खुशकिसमत ही माना जाता था, कि अगर वहाँ के local बच्चे जो है, वो कहां कहां से cover करें, हम जब इस बारे में बोलना शुरू करते हैं, या सोचना शुरू करते हैं, या एक तस्वीर भी हमारे सामने आती है, तो हमको यह महसूस होता है, जैसे यादें जो है, वो चादरें लपिट के हमारे आसपास आसपास आकर घेरा डाल लेती है, और हम बी को दुपहर के वक्त चावल और पते शत्ते पका के ड्राइ फिश पका के बीचा करती थी, तो लोग उससे खरीद के इस तरह खाना खाया करते थी, उसका बिजनिस था जाहिर है, अच्छी आमद थी और उसका खाना जो है, वो पूरे शहर में मैशूर भी था, बहुत दुन का कॉंसेप्ट नहीं था, बलके मैदान में घास भूस का एक जोंपड़ा सा बना होता था, कच्छी इंटों की ही दीवारें और सलाखें बाज अकाद जो हैं, वो उनकी विंडोज में लगा दी जाती थी, इस तरह के घर होते थे, सलाखों वाले, या कमरे ही होते थे, और पहास के ही बसकदे होते थे, जिन पर वो सोते थे, ऐसे अलमारियां वगारा ये कुछ नहीं होता था, वहां पर तो जो कपड़े थे पहनने वाले या जो दोतियां वो लोग बांधा करते थे, वो इसी तरह एक रसी बांध कर उस पर वो लोग डाल दिया करते थे, और होता है, काफी डीप रेड सा होता है, और इंजी रेड सा, वहां पर ऐसा कुकिंग ओयल जो था, वो दस्तियाब नहीं था, तो पाम ओयल जो है, वो उसका एक मखसूस टेस्ट और खुश्पू होती है, उसी में वो लोग पकाते हैं, पाम ओयल में हमारे ख्याल में वाइट था, चुकि वहां दूर दूर रोश्णी का नाम और निशान नहीं था, सितारे निकले होते, चांद निकला होता था, तो दिखता था, लेकिन जिस दिन डार्ट नाइट होती थी, उस दिन हमें दिखाई नहीं दिता था, तो हम अंदों की तरह जो हमारा हाउस की पर हुआ क करते थे, तो पाम ओल जो हमें, सारी जिंदगी वहां के लोग खाते हैं, और धान वहां की पैदावार नहीं है, उन लोगों में हमने ये खूबियां देखी और दूसरा है कि हमारे थ्रोट में चुप बदाद में खाने से बाहर निकले हुआ करते थे जब वो पत्ते खाने के लिए अपनी चाबनों पे डालते थे, तो उसमें बे शुमार गाटे जो हैं वो दिखाई देते थे, लेकिन वो आराम से उनको निगल लेते थे और उनके गले में वो कभी नहीं चुपते थे, लेकिन गांटे नहीं सॉलो गर सकते हैं, हम तो एक खाएं तो फस जाए, तो खुदा तईला ने ये सलाहियती हैं, ये उनको दी हैं, वो बने ऐसे हैं, उनकी बाड़ी ऐसे बनी है, कि वो उस महौल में उस environment में survive कर सकते हैं जब कि हम लोगों को struggle करनी पड़ती है तो देखा आपने हम बातों में कहां से कहां निकल जाते हैं और किस तरह पर वो सफय चादर लपेटे जो यादे हैं वो हमारे आसपासान बैठती हैं और इतना कुछ है उस पारे में बताने को कि हमें समझ नहीं आती कहां से शुरू करें और कहां पर खत्म करें तो यह जू ताम आरी थि यह शाम को उनों ने आपना खानवाना जब खत्म किय इसकी जो वालदा थी और आ कर वो पैसे ऐसे गिनने लगी तो कहीं कुछ चादर जो थी जो उनने दोती रसी जो बंद किया हुआ था, और वो चादरें जो थी मों दरवाजे के साथ ही तो वो उस डॉर से याज बढ़क गई चोता सा कमरा, बिल्कूल ही ननना सा ज ह गास की थी वहां से निकलने का सवाल ही पैदा नहीं होता था और उस गाओं में या उस चहर में जो भी आप उसे कहलें एक पागल हुआ करता था वो ऐसे ही कोई उसे खाना दे देता या कोई पैसे देता बिल्कुल दीवाना था सारा वक्त शराब भी पी छोड़ता था वो पाम वाई निकलती है वहाँ पाम के जिसको आग लगी हुई थी तो उसने क्या किया कि बढ़कर वो जो खिड़की थी जनूनी ने उसने उस खिड़की की सलाख खेची हलांके वो आग में थी वो खुद भी जला उसका हाथ भी जला लेकिन उसने किसी तरह से वो सलाख जो थी एक वो हिला ली या निकाल ली या पांचे साल की लेकिन बड़े जो थे वो तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि अंदर से निकल सकते वो अंदर जल गए और उनको जलों को हमारे ही हॉस्पिटल में लेके आया गया हमने पानी शानी दूछ छूथ पुरी तोर पे भीजा हम देखने तो नहीं गए ना हम में हिम्मत थी क्योंके बिल्कुल जल चुके हुए थे 80% से ज्यादा बिल्कुल तो दोनों ही जो थी वो नहीं बच सकी ता हमारी जो थी वो बिल्कुल ही पिर दुनिया में तनहा रह गई कि उसका कोई भी नहीं था जब ये बच्ची साथ लाई गई तो इसकी पलकें और इसके बाल स पलकें तक इसकी जली हुई थी तो हमने इस पच्ची को भे घर में रख लिया हमारे साथ ही रही बहुत अच्छी रही और बहुत खिदमत की इसने हमारी बहुत चोटी बच्ची थी हिम्मत से बढ़के काम करती थी सोई होती थी नींद भी गहरी थी उम्र का तकाज़ा था हम आवाज देते तो बिल्कुल हडबडा के भागी चली आती और इसी नहीं यह जो एवान की अम्मी है उसको पाला है एवान की अम्मी ने जिस वक्त वो मुल्क छोड़ा वो फोर एंड हाफ यहर्स की थी और फोर एंड हाफ यहर्स तक तामारी जो थी उसने ही एवान की व पूनीज और साए की तरह उसके साथ साथ जो थी तामारी चला करती थी हम मिस करते हैं उस वक्त को बहुत आज सब कुछ है हमारे पास दुनिया की कोई ऐसी चीज नहीं है जो हम सोचें के हम हासिल नहीं कर सकते हमें खुदाने बहुत नवाजा यह सिर्फ पर सिर्फ अल्ला चलने लग गया तो उस मुल्क में भी हमारा एक आद शक्स से रापता हुआ है इससे जो बड़ी लड़की हमारे पास रहती थी हमारी उससे एक आद बार अस्ट्रेलिया से अभी रिसेंटली बात हुई है कहीं से उसने हमारा नंबर लिया और हम से कॉन्टेक्ट किया है पा और वो भी अपने घर में सुखी बसती है उर्दू बोलती है अब भी बच्चियां हमारे साथ उर्दू ही बोला करती थी सीख गई उम्र ऐसी थी यंग बच्चियां थी तो एफ्रिका हमें इसलिए याद आता है कि वहां लोग थे सादा लोग थे महबत करने वाले लोग थ ऐाते थे वाहिर से हन में बैठ कर तो सारे जो छाब्डी वाले थे वो अपना सामान बेज़ बोच कर आके हमारे किचण में या जह हमने पत्थर रख के होते थे कुकिंक के लिए वहाँ बैठ चाया करते थे, सब दाएं बाएं बैठ जाते, कोई पत्ते तोड़ता, कोई फिश साफ करता, कोई कुएं से पानी निकालता, कोई पॉट दो के लाता, हमें नहीं पता होता था कि वह कौन है, कोई भी, हर शक्स जो भी रह चलता, वहाँ रुक जाता, हम कंखाना बनाते होप सारा जितना भी होता, एक बड़े से बाफ में, एक बड़े से ठाल में हम पॉट कंखाना, निकाल के रख देते, और जितने लोग वहाँ बहाँ पर उस वप्थर होते थे मैधान में, वाहाँ पर वह महाँ खा लिया करते थे, वहाँ पर यह नहीं था कि उसने कितना खाया या उसने कितना चमचों हमचों का कोई विवाज नहीं था, हाथ से ही खाते थे ऐसे बॉल बनाके और वो लोग जो हैं, वो उबलता उबलता खा सकते हैं, यह सलाहियत उन में है, हमारी तरह नहीं के ठंडा होने का इंतजार कर रहे हैं बिल्कुल, अगर वो उबलता उबलता खाने के आदी नहीं होंगे, तो उनको कुछ भी नहीं मिलेगा और यह चीज वहाँ की बहुत अच्छी है, हाला के उन लोगों के पास खाने को नहीं है, बहुत गरीब दुनिया है, बहुत गुर्पत है लेकिन वहाँ पर ग्रीड नहीं है, खाना पकता है, कहीं भी कोई बैठा है, कोई बच्चा, कोई बड़ा, कोई आया, कोई गया, कहीं भी खाना बन रहा है, वो आएगा, अपना थाल रखेगा, बेचने वाली चीजों का बैठ चाएगा, वहीं दो-चार काम शाम करेगा, जब पक जाएगा घरवाले थाल में निकाल देंगे जो उस वक्त मौझूद होगा वो खा लेगा, जो नहीं होगा वो रह जाएगा, तो खाने का वक जो है, उनका संसर्ट से रवरा पहले होता है, तो सारे लोग जो है वो दिन में एक तफा ही खाना खाते हैं, वहां पर यह facility नहीं है, luxury नहीं है, कि आपको 2 या 3 बार दिन में खाने को मिले, तो शाम को एक वक्त ही खाना खाया चाता है, तो यह वो दुनिया थी, वहां की बहुत सी कहानिया है, हमारा hospital जहां था, वहां से थोड़ा सा आगे एक school था बहुत बढ़ा, जहां पर सारे ही शह कभी हमारे पास ऐसी तौफीक हो, कि हम इन बच्चों को इतनी शदीद गर्मी में, कि पाओं में आबले पढ़ते हैं, उस मिट्टी पे पाओं रखने से, कि हम इनको एक चपल ही लेके दे सकें, हमारा दिल चाता है कभी-कभी, कि हम यहां पर एक ऐसी charity का आगास करें, कि इ उन ममालिक में, छोटी-छोटी चीज़ों के लिए फराहम की जा सकें, कि जिन के पास पानी नहीं है, उनके लिए कुए खुदवाए जा सकें, जिन को इलाज के पैसे नहीं मिलते हैं, उनका इलाज करवाया जा सकें, जिन बच्चों के पास school के पढ़ाई के पैसे देने को फी नहीं है उनकी फीबे की जा सके लेकिन ये तो एक इतना ब्रॉड सिल्सला होगा कि शायद हम उसको संभाल भी ना सके हम से परस्नली जो हो सका हमने किया जो और्गनाइजेशन्स हैं वहाँ पर करने वाली एफ एओ है वर्ल्ड है युनाइटिड नेशन्स हैं स्टेशन्स जो से लाइशन्स हैं इंटरनेशनल और्गनाइजेशन्स के वालंटियस चाहते हैं सब काम करते हैं वहाँ पर अच्छे लोग हैं करते हैं शायद अगर हमने उन में जिन्दगी ना गोजारी होती शायद हम वहाँ पर रहे ना होते हमने वह दुनिया अपनी आखों से ना अमेरिका आके नाखुश हैं, इंग्लेंड आके नाखुश हैं, उन्होंने वो जिन्दगी नहीं देखी, तो बच्चियों को महासिन पे नजर रखनी चाहिए, उनको तो पल-पल अपने रब का शुकर करना चाहिए, कि वो ब्याह कर जन्नत में आ गई, तो अगर हम रात के इ इस तरह रहते थे, तो अपने आपको इनसान ठीक-टाक रखे, उसका भी उसकी रूप पर असर है, अगर वो इस तरह रुला हुआ रहेगा, पी-बी फकीरन बनके फिरता रहेगा, तो वो एक मुर्दा इनसान बन जाएगा, अंदर से भी, तो ये चीजें जो हैं, आप पिहान बदले, जिन्दगी जो है, वो इस तरह जाया करने के लिए नहीं है, कि आप बैट कई परेशान होके, उदास होके, हाथ पैट छोड़के, जरा सी चीज ने आपको जो है, वो रन डाउन कर दिया, ये चीजें बहुत कॉमनली जो है, आज कल की लड़कियों में पिए में गुजारा, हमने वहाँ देखा, कि इनसान इनसान से किस तरह महबबत करता है, हमने देखी बेबसी, हमने देखे बिना अद्भियात के मरते हुए लोग, हमने देखे बहुत काभिल लाइक बच्चे, बहुत प्रेनी बच्चे, अपनी पढ़ाईयों को छोड़ते हुए चोंके उनके पास देने के लिए फी नहीं थी, हमारे पास वहाँ पर एक किताब थी, एक बुक थी, जो हम को कहीं से याद नहीं अब कहां से मिली थी, जिल्द वाली किताब थी, बड़ा शाइनी सा उसका कवर था, उसके कुछ सफे पलटने के बाद उसके बीच में ब्लैक अमेरिकन जो है, लड़का, कोई 12-14 साल का होगा, वो अपने कुटे को खाना डाल रहा है, जो जो एनिमल की फीडिंग का टब होता है, उसमें बोल होता है, उसमें और उसके अंदर थोड़ा सा तो जो डॉग फूड होता है, वो डाला हुआ है, और उसके उपर किताब मौजूद थी, और हम अमूमन उठा के वहां के लोगों को किताब दिखाया करते थे, और उसकी वो तस्वीर जो थी, वो उनके लिए एक अजूबा थी, के जहां पर खाने को किसी को एक वक्ती रोटी नहीं मिलती है, लोग भूख से मर रहे हैं, वहां एक कुते के अगे कोई एक अंडा डाल रहा है, वहां की दुनिया में अंडा जो था, वह एक लंश्री थी, कोई बीमार हो जाता, कोई महमान आता, किसी को तोफ़ा देना होता, तो वह अंडा दिया करते थे, चुँके वह एक कीमती चीज मानी जाती थी, वहां पर लोगों को हम बताया करते थे, कि दुनिया में ऐसा चूला भी होता है, जिसका बटन दबाओ, तो उसमें आग चल जाती है, उनको इस चीज का नहीं पता था, उन्होंने कभी कैरो सीन का चूला नहीं देखा था, उनको सिर्फ इस चीज का पता था, कि लकडियों से आग चलाई जाती है, तो वह तो दुनिया बिलकुल और थी, अभी भी कभी हम अपना अलबम खोलते हैं, तो हमारी यादें वहां ले जाती हैं, और हमारा दिल जो है, वह एक खुशी महसूस करता है, तो यह तो थी कुछ यादें और कुछ बातें, जो हमने आपके साथ शेयर की, दुनिया में बहुत दु इसके साथ ही हमें इजासे दीजिए, अल्ला हाफिज